Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं Divya Sharma. दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूं तीन ऐसी चीज़ें जिनका सेवन अगर आप एक साथ और रोजाना करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदे होंगे। और सच बात यह है कि आपको किसी भी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप खुद हैरान हो जाएंगे कि आपको कितना लंबा टाइम हो गया कि आपको डॉक्टर की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, कोई मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी। क्या आपको भी कमर में, कंधे में दर्द बहुत ज़्यादा रहता है? कभी-कभी पेट में अफारा आने लगता है, कभी-कभी मांसपेशियों में दर्द शुरू हो जाता है और ऐसे लगता है कि आपको थकान, कमजोरी बहुत ज़्यादा रह रही है। कभी-कभी आपकी पिंडलियों में दर्द शुरू हो जाता है। दोस्तों, आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत खास है। अगर आपकी कोई भी नस दब रही है, नर्व पेन हो रहा है, यानी कि अगर आपको नसों से संबंधित कोई समस्या हो रही है, जो नसें हैं वो थोड़ी डिस्टर्ब हो चुकी हैं, नसों में दबाव बढ़ रहा है, या फिर आपकी हड्डियों में कैल्शियम की कमी हो चुकी है, हड्डियां दर्द करती हैं, मांसपेशियां दर्द करती हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत खास है। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे एक और चैनल जिसका नाम है हेल्दी लाइफ मोटिवेशन, उसको ज़रूर विजिट कीजिए अगर आप अपने अंदर पॉजिटिव एनर्जी को भरना चाहते हैं और कुछ खास करना चाहते हैं। एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा मेरे कहने पर। दोस्तों, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इसमें तीन चीजों का मिश्रण करना है। तो सबसे पहली चीज है दोस्तों मेथी दाना। मेथी के बारे में हमारी आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदय में लिखा गया है कि ये वातनाशक है और कफनाशक है, यानी कि वात के जितने भी रोग हैं, कमर दर्द होना, कंधे में दर्द होना, टांगों में दर्द होना, जोड़ों में दर्द होना, मेथी दाना इन सभी रोगों को दूर करता है। मेथी को कभी भी पाउडर फॉर्म में नहीं खाना चाहिए, यानी इसका पाउडर बनाकर अगर आप खा रहे हैं तो इसका फायदा नहीं होगा। हमेशा आप मेथी को भिगोकर ही इसको खाइए, क्योंकि जब मेथी भीग जाती है तो इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और जब हम भीगी हुई मेथी को खाते हैं तो हमारे मुंह के अंदर बहुत ज़्यादा लार बनती है, क्योंकि जो मेथी का नेचर है, जो मेथी की प्रकृति है वो कड़वी है, कटाश है। जो जब हम इसे खाते हैं तो ज़्यादा लार बनती है, वो लार हमारे पेट में जाती है। और ये चीज़ तो आप सब लोग जानते होंगे कि ये हमारे मुंह की लार हमारे पेट में जानी कितनी ज़्यादा ज़रूरी है और कितनी ज़्यादा फायदेमंद है। ये लार हमारे शरीर के लिए बहुत महत्वपूर्ण भी है और बहुत उपयोगी भी है। तो आपको रोजाना मेथी दाना जो है वो भिगो कर ज़रूर लेना चाहिए। अगर आपको दिल से संबंधित कोई समस्या है, डायबिटीज़ की समस्या है, डायबिटीज़ बढ़ रही है, आप रोजाना मेडिसिन भी ले रहे हैं फिर भी कोई कंट्रोल नहीं हो रहा, अगर आपके शरीर में खून साफ नहीं है या फिर शरीर में खून की कमी हो रही है, आपको कमर दर्द, हड्डियों के रोग हो रहे हैं, इस, इसके अलावा अगर आपके शरीर में कफ की प्रकृति बढ़ रही है, यानी आपके अंदर बहुत ज़्यादा मोटापा आ रहा है, क्योंकि कफ की प्रकृति बढ़ने से थकान, कमजोरी आती है, मोटापा शरीर में बढ़ने लगता है और सांस लेने में दिक्कत आने लगती है। तो दोस्तों आपको मेथी दाने का सेवन करना है। अब बात करते हैं दूसरी चीज़ की। दूसरी चीज़ भी आपके किचन में मिलती है और बहुत साधारण है इसका इस्तेमाल करना। दोस्तों आपने क्या करना है, जब आप दोपहर की रोटी बना रहे हैं, सुबह की नहीं और रात की नहीं, जब आप दोपहर की रोटी बना रहे हैं ना, यानी कि लंच बना रहे हैं, तो उसके अंदर आपने आटा गूंदते टाइम आधा चम्मच अजवाइन मिक्स करके ही रोटी बनाइए, क्योंकि दोपहर के टाइम हमारे शरीर के अंदर पित्त का प्रभाव बढ़ जाता है।
यानी कि एसिडिटी, जलन की समस्या होना, हाथ पैरों में से गर्मी निकलना, ये समस्या दोपहर के टाइम ज़्यादा होती है। तो अगर आप दोपहर के टाइम अजवाइन का सेवन करते हैं तो ये समस्या तो आपके शरीर में से दूर होगी ही होगी। साथ ही साथ गैस हो गया, अपच हो गया, अफारा हो गया, ये समस्या भी नहीं आएगी। और शरीर के अंदर वात यानी वायु बढ़ने के कारण जो कमर दर्द हो रहा है, जोड़ों में दर्द हो रहा है, हड्डियों में दर्द हो रहा है, वो भी दूर हो जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों तीसरी चीज की। तीसरी चीज है दोस्तों चूना। चूना वातनाशक औषधि है। चूने का सेवन करने वाले लोगों को जिंदगी में कभी भी वात के रोग नहीं हो सकते। शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं हो सकती। इसके बारे में एक चीज कही जाती है कि कैल्शियम एक ऐसा मिनरल है जिसकी कमी होने से जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द, मांसपेशियों में दर्द, हड्डियों के जितने भी रोग हैं वो शरीर में कैल्शियम की कमी से होते हैं। खून के जितने भी रोग हैं, खून कम होना या खून साफ ना होना, ये भी शरीर में कैल्शियम की कमी से होते हैं। इसके पीछे कारण क्या है कि अगर कैल्शियम हमारे शरीर में कम है तो हमारे शरीर को आयरन नहीं मिल सकता। अगर आप चाहते हैं कि आप विटामिन ए ले रहे हैं, विटामिन सी ले रहे हैं, विटामिन डी ले रहे हैं, प्रोटीन ले रहे हैं, आयरन ले रहे हैं, वो आपके शरीर को लग सके तो ज़रूरी है आपके शरीर में पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम का होना। तो 35 साल की उम्र तक तो आप अपनी डाइट के थ्रू यानी दूध, दही, लस्सी, खट्टे फल, केला, यानी केले के अंदर भी अच्छी मात्रा में कैल्शियम होता है, इन चीज़ों के द्वारा, या फिर आप रागी का सेवन कर सकते हैं, आप तिल का सेवन कर सकते हैं, यानी 35 साल तक तो आप डाइट के थ्रू बहुत अच्छी मात्रा में कैल्शियम ले सकते हैं। लेकिन 35 के बाद ज़रूरत होती है एक्स्ट्रा कैल्शियम की, क्योंकि उसके बाद हमारी बॉडी इसे बनाना बंद कर देती है और ज़रूरत जो है वो बढ़ जाती है। तो आप चूने का इस्तेमाल करिए। चूने का इस्तेमाल बहुत साधारण है करना। पानी पीने वाला जो मटका होता है ना, उसके अंदर सिर्फ एक ग्राम की मात्रा में, यानी कि जो कनक होती है ना, गेहूं के दाने जितना चूना मिक्स कर दीजिए और घोल दीजिए और सब लोग, परिवार के सभी लोग इस पानी का सेवन करें। दोस्तों सिर्फ उन लोगों ने इसका सेवन नहीं करना जिनको स्टोन यानी पथरी की समस्या है, चाहे गाल ब्लैडर में स्टोन हो रहा है या फिर किडनी स्टोन हो रहा है, उन लोगों ने इसका सेवन नहीं करना। बाकी सभी लोग बहुत आराम से इसका सेवन कर सकते हैं और वात के सभी रोगों से बचे रह सकते हैं। कैल्शियम की कमी जिंदगी में नहीं होगी। अगर किसी इंसान की हाइट नहीं बढ़ रही, किसी बच्चे की हाइट नहीं बढ़ रही, तो भी उनको चूना जरूर देना चाहिए, इसी तरीके से देना चाहिए। आप चाहें तो पानी के अंदर मिक्स करके दे दीजिए, दही के अंदर मिक्स करके दे दीजिए, दाल के अंदर, जूस के अंदर। जूस के अंदर क्या है कि अगर आपका लीवर खराब है तो आप गन्ने के जूस के अंदर मिक्स करके चूना ले लीजिए, और अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो आप अनार के जूस के अंदर मिक्स करके चूना ले लीजिए, लेकिन कभी भी दूध के अंदर मिक्स करके चूना नहीं लें। दोस्तों इसके बहुत सारे फायदे हैं, बस लेने का तरीका थोड़ा ध्यान रख लीजिए, मात्रा का ध्यान रख लीजिए। मात्रा आपने मात्रा आपने गेहूं के दाने से ज़्यादा एक दिन में नहीं लेनी और इसको दूध के साथ नहीं लेना, आपको 100% बेनिफिट ज़रूर मिलेंगे। अब मैं तीनों चीज़ों को आपको बता देती हूँ। मेथी दाना आपने क्या करना है, रात को एक चम्मच भिगो देना है और सुबह इसका सेवन करना है और पानी भी पीना है और मेथी भी चबा चबा कर खानी है। अजवाइन का सेवन आपने दोपहर के टाइम जब आप रोटी बना रहे हैं या फिर सब्जी बना रहे हैं उसके अंदर मिक्स कर सकते हैं। और चूना आप क्या करिए, पानी के मटके में डाल दीजिए और मिक्स कर दीजिए और सब लोग इसका सेवन कीजिए। जबरदस्त फायदे होंगे, आपको किसी तरह के कोई भी रोग नहीं हो सकते, वो चाहे वात के रोग हो, पित्त के रोग हो या फिर कफ के रोग हो। दोस्तों ये वीडियो यहीं तक थी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और अगर आपके कोई भी सवाल हैं तो ज़रूर पूछिए, आपके हर एक सवाल का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।